आज का दिन सजगता को साधने का दिन है। संबोधि शब्द का अर्थ होता है स्वयं का बोध। जब हम साधना करते हैं तो संबोधि शब्द को हम अंतर्मुखी बनाते हैं और जब अपना व्यवहारिक जीवन जीते हैं तो इसी संबोधि शब्द को हम अपने व्यवहारिक जीवन के लिए सजगता का दीप बना लेते हैं। संबोधि की प्रेरणा है कि व्यक्ति अपने प्रत्येक कार्य को, प्रत्येक व्यवहार को सजगता पूर्वक करे, अर्थात होश और बोध पूर्वक करे। जो लोग सजगता पूर्वक अपना जीवन जीते हैं उनके द्वारा गलती होना असंभव हो जाता है। हम अक्सर एक शब्द कहते हैं, एक वाक्य कहते हैं, सावधानी हटी कि दुर्घटना घटी। ये सावधानी क्या है? ये सजगता है, ये सचेतनता है, ये संबोधि है, ये होश और बोधपूर्वक जीना है। जीवन के प्रत्येक कार्य के साथ, प्रत्येक गतिविधि के साथ केवल एक चीज को जोड़ने की जरूरत है, वो है होश और बोध। शरीर अपनी प्रकृति से काम कर रहा है, मन अपनी प्रकृति से काम कर रहा है, क्रिया के साथ प्रतिक्रिया जुड़ी हुई रहती है। निमित्त को पाकर के हमारा मन अंदर से उद्वेलित होता है, विकृत होता है। जो भी स्थिति बनती है, हमें इसकी अभिव्यक्ति करते समय केवल एक ही चीज को लगाने की जरूरत है साथ में, वो है, सब बोलिए, सजगता, अवेयरनेस। सोचिए, पुरुष लोग सोचे कि वो कौन सी घड़ी रही जब वो सेविंग कर रहे थे और सेविंग करते करते उनके गाल पर एक कट लग गया। वो कौन सी घड़ी थी?
असजगता। ठीक कहा आपने, हमने सजगता का ध्यान नहीं रखा इसलिए हमें कट लग गया। महिलाएं जरा सोचे कि खाना बनाते समय तवे पर रोटी सेक रही थी तो ऐसी कौन सी घड़ी आई जब उनके हाथ में तवा टच हो गया और हाथ जल गया, कलई उसकी जल गई, वो कौन सी घड़ी थी? असजगता की। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जो व्यक्ति सजगता को अपने जीवन का मंत्र बना लेता है उसके द्वारा गलती होना नामुमकिन हो जाता है। बाथरूम में स्नान करते समय हमें सजगता की जरूरत है। स्नान करने के बाद साबुन की डब्बी को व्यवस्थित रखने के लिए सजगता की जरूरत है। नहाने के बाद अपने मैले वस्त्रों को सही जगह पर रखने के लिए सजगता की जरूरत है। कपड़े पहनो तो कपड़े पहनते समय चैन को बंद करने के लिए सजगता की जरूरत है। मैं इसे कहता हूं अवेयरनेस, यह है सजगता। जीवन के हर क्षेत्र में हर कार्य के साथ इसे लागू करने की जरूरत है। सोचो, एक पेंटर पेंटिंग करता है, वो अपना ब्रश चला रहा है, अपना ब्रश चला रहा है और उसमें थोड़ी सी भी सजगता खंडित हुई कि क्या होगा? पूरा का पूरा बना हुआ चित्र उसका बिगड़ जाएगा। एक व्यक्ति कार चला रहा है, 120 की स्पीड से गाड़ी चल रही है, अब उसके साथ केवल यह जरूरी नहीं कि उसे कार चलाना आना चाहिए, यह भी जरूरी नहीं है कि उसने केवल रात भर पूरी नींद ले रखी हो, बल्कि उससे कहीं ज्यादा जरूरी अब एक बहुत बड़ी रोशनी, बहुत बड़ा उजाला है, और वो है सजगता का। क्या कोई बता सकते हैं कि अगर एक कार चलाते समय व्यक्ति सजगता चूक जाएगा तो क्या होगा? एक्सीडेंट। हाँ, वो कह रहे छुट्टी। हमारे प्राचीन धर्म ग्रंथों में एक उदाहरण आता है और वह है रस्सी पर नृत्य करने का उदाहरण।
अब रस्सी पर जो व्यक्ति नृत्य कर रहा है, सोचो, कल्पना करो, वो किस चीज को साथ लेकर के ये नृत्य कर पा रहा है, उसके पास कौन सी ऐसी ताकत है जिसके कारण वो नृत्य कर पा रहा है। आपके मुंह से झट से एक शब्द निकलेगा और वो है सजगता। सावधानी हटी कि दुर्घटना घटी। याद कीजिए, अर्जुन ने मत्स्य का भेदन किया था, द्रौपदी का स्वयंवर जीता था। उस सजगता की गहराई को तौलिएगा, अपनी आंखों में बसाइएगा। बचपन में भी जब उससे पूछा जाता है कि बताओ कि सामने तुम्हें क्या नजर आ रहा है, एक ने कहा पेड़, दूसरे ने कहा डाली, तीसरे ने कहा चिड़िया। अर्जुन से पूछा क्या दिखाई दे रहा है, बोले आंख। इसलिए प्रसिद्ध हो गया अर्जुन की आंख। वही सजगता द्रौपदी के स्वयंवर के समय काम आती है कि जब उन्हें एक मत्स्य की आंख का भेदन करना होता है तो उस गहराई को मापिए कि चलती हुई मछली, हम्म, चलती हुई मछली, गोल घूमती हुई मछली, और देखना है नीचे, तो नीचे पानी में चलती हुई मछली की छवि को देखना है और तीर साधना है ऊपर। इन सब के पीछे एक क्षमता, एक क्वालिटी, एक बारीकी काम कर रही है और मैं उसी बारीकी को कहता हूं सजगता। मैंने इस मंत्र को अपने जीवन में जिया है। मैं जीवन के हर कदम को सजगता पूर्वक करता हूं, इसलिए मैं मानकर चलता हूं कि मेरे द्वारा जल्दी से गलती होना संभव नहीं है। ये अभिमान की बात नहीं है, ये सजगता को साधने की बात है। आप ये मत समझना कि मैं ये कुछ कहने का प्रयास कर रहा हूं कि मुझसे गलती नहीं हो सकती, बल्कि मैं ये प्रेरणा, ये मोटिवेशन दे रहा हूं कि सजगता को जो भी व्यक्ति जागरूकता रखेगा, सजगता को साधेगा, वो मान लेना केवल मेडिटेशन करना ही साधना नहीं है, बल्कि सजगता पूर्वक हर कार्य को करना ये भी साधना है।
मैं कहता हूं कि जब ध्यान करो तो सांसों के प्रति सजग बनो, और फिर कहूंगा अगर ध्यान नहीं होता है तो उसकी भी चिंता छोड़ो, केवल हर कार्य को सजगता पूर्वक करने की आदत डाल लो। ध्यान और कुछ नहीं है, स्वयं के प्रति स्वयं की सजगता को साधने का तरीका है। और अगर यही सजगता हर कार्य के साथ साध लो तो हर कार्य ध्यान हो जाएगा। अब चाहे आप जिस बहन का हाथ जला है तवे पर रोटी सेकते समय, आप चाहे ये कह दो कि उसकी सजगता खंडित हुई, या ये कह दो कि उसका ध्यान चूका। मेरे शुरुआती जीवन में एक प्रसंग का मुझ पर बहुत बड़ा प्रभाव रहा। अगर आप भी इससे कुछ प्रेरणा ले सकें तो जरूर प्रेरणा ले लीजिएगा। और प्रेरणा ये है कि किसी समय एक ज्ञानी बुद्ध पुरुष बैठे हुए थे, आनंद ले रहे थे। इतने में ही एक मक्खी आई, उनके कंधे पर बैठी। मक्खी ने थोड़ा काटा, और जैसे ही मक्खी ने काटा कि थोड़ी सी असहजता हुई और उन्होंने झट से एक झपट्टा मारा और मक्खी उड़ गई। सजगता के साधक थे, पर बिना सजगता के मक्खी उड़ा दी उन्होंने, एक झपट्टा दे मारा। फिर पता नहीं उनको क्या सूझी, उन्होंने फिर दोबारा धीरे से हाथ उठाया, करीब लेकर गए और यूं करने लगे। पास में शिष्य बैठा था, उसने कहा, प्रभु एक बात समझ में ना आई, जब मक्खी काट रही थी, बैठी थी, तब तो आपने झपट्टे से हाथ चला दिया, उस मक्खी को उड़ा दिया, और जब मक्खी चली गई तो आप ये एक्टिंग कर रही हैं धीरे से यूं मक्खी उड़ाने की। बोले, तुम ठीक कहते हो मेरे वत्स, पहले जो मक्खी उड़ी थी वो मैंने बेहोशी में उड़ा दी थी, ध्यान नहीं रहा, काटा और अचानक मक्खी उड़ा दी। तो बोले वो बात समझ में आती है, पर दोबारा आपने हाथ यूं क्यों किया? बोले मैंने पुनः सजगता को साधने का प्रयास किया, और ये प्रयास किया कि अगली बार अगर मक्खी आकर बैठेगी तो मुझे उसे किस तरीके से उड़ाना है। यह मेरी सजगता की साधना है।
जरा एक ध्यान दो बिटिया, मैं आपसे पूछूंगा, आपके यहां घुटने पर, जांग पर या कंधे पर एक मच्छर आकर बैठा और हमने बिना सजगता के उसे झपट्टा देके उड़ा दिया, तो क्या संभावना है? हाँ बोलो। हाँ बिल्कुल ठीक कहा आपने, वो एकदम मर जाएगा। बिल्कुल ठीक कहा आपने। ध्यान रखिएगा, बिना सजगता की साधना साधे कोई व्यक्ति अहिंसा का पालन नहीं कर सकता। जीवन में अहिंसा का आचरण करने के लिए, अहिंसा को सिद्ध करने के लिए सबसे ज्यादा जिस मंत्र की जरूरत है वो एक, एक अकेला मंत्र है और वो है सजगता का मंत्र। इसलिए मैं कहूंगा सजगता की जीवन शैली जियो। कौन सी जीवन शैली? सजगता की जीवन शैली जियो, क्योंकि इस एक शैली में साधना छिपी है और गलतियों को नामुमकिन होने की संभावना छिपी हुई है, अहिंसा और करुणा की आत्मा छिपी हुई है। बिटिया जरा बताओ कि अपन ने झपट्टा क्यों मारा हाथ का जोर से? हाँ हाँ, क्योंकि हाँ वो मुझे काट रहा था, हैं? अब जरा सोचो, वो आया और वो मुझे काट रहा था, क्या उसका उद्देश्य था आपको काटना? है? नहीं था। वो तो अपना आहार ढूंढने के लिए, अपने आहार की गवेषणा करने के लिए वो तो उड़ा था और आपके बदन पर आया और उसने आपसे कितना खून लिया होगा? नहीं, केवल एक कण जितना उसने हमारा खून लिया होगा। अब वो आहार करने के लिए निकला, वो तो अपना आहार ढूंढेगा। हमें भी अपने आप को बचाना है तो हमें क्या करना होगा? हम उसे काटेगा तो उड़ाएंगे तो सही। अब उड़ाना इस तरीके से है कि हमने हमारी भी रक्षा कर ली और अगले की हिंसा भी हमने नहीं होने दी। यह है सजगता को साधने का तरीका। मैंने अपनी युवा अवस्था में, किशोर अवस्था में, जब मैंने पीएचडी की थी, साहित्य महोपाध्याय की पढ़ाई कर रहा था, तो मेरे थीसिस की टाइपिंग के लिए एक महोदय आए थे।
उस जमाने में कंप्यूटर नहीं होते थे, टाइपिंग से ही शोध प्रबंध का सारा आलेखन होता था। तो उस जमाने में उसने बाजार में अगर टाइपिंग 75 पैसे में होती थी एक पेज की, तो वो सवा रुपये लेता था। तो हमने उनसे पूछा कि भाई सवा रुपया ये तो मार्केट से बहुत ज़्यादा हो गया। तो लोगों ने कहा सब आप पैसा मत देखिए, आप उसका काम देखिएगा। ठीक है, उससे बुलाया। वो पूरे बनारस में मशहूर था और उसका काम यही था कि केवल वो शोध प्रबंधों की टाइपिंग करता। और जब वो हमसे बात करने के लिए आया तो उसने कहा कि एक पेज में एक गलती तो माफ है मानवीय स्वभाव के कारण, एक से अगर दो गलती हो जाए तो पूरा पेज दोबारा टाइपिंग करूंगा। और वो व्यक्ति इतनी गति के साथ टाइपिंग करता था कि मेरा थीसिस लगभग 700 750 पेज का था, वो रोज के 100 पेज टाइपिंग करके अपने घर जाता था। वो उसके हाथ ऐसे चलते थे, मतलब यूं चमत्कारी हाथ लगते थे मुझे उसके। मुझे लगता था ये टाइपिंग नहीं करा है, बड़ा कोई चमत्कार हो रहा है इसके हाथ में, मतलब इतनी गति के साथ। और कभी सामने जो छप रहा उस पर तो नजर डालता ही नहीं था, उसकी नजर केवल मेरे हाथ से लिखे हुए कागजातों पर रहती थी। और वो लगातार बस केवल जब बस वो केवल टाइपराइटर को वापस, बस वो अपने आप ही अटकता और फिर वो धड़ाधड़ इतनी गति से चलता। और शर्त क्या थी बोलिए, एक पेज में एक गलती माफ। मैं मेरे लिए भी यही नियम मानता हूं, मैं आपके लिए भी यही नियम कहूंगा, एक गलती माफ, दूसरी गलती होने पर आ जा वापस शुरू। मैंने ऐसे लोगों से प्रेरणा ले रखी है और प्रेरणा ले रखी है इसीलिए मैं कहूंगा कि गलती होना हमारे लिए नामुमकिन हो जाएगा। पापा डांट कभी नहीं लगा पाएंगे, मम्मी डांट कभी नहीं लगा पाएगी अगर हम एक उसूल को अपना लेते हैं, और वो है सजगता का उसूल, द लॉ ऑफ अवेयरनेस, सजगता का सिद्धांत। आओ हम अपने जीवन के साथ, जीवन के व्यवहारों के साथ इस सजगता को संयोजित करते हैं।
कभी एक बहुत प्रतिष्ठित व्यक्ति राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए खड़े हुए और चुनाव से पहले वो चुनाव की रैलियों को संबोधित कर रहे थे। बड़ी ओजस्वी ढंग से वो अपनी बात कर रहे थे कि अचानक भीड़ में से एक व्यक्ति उठा और जोर से चिल्लाते हुए कहा, ए महानुभाव, तुम देश के संचालन की बात बाद में करना, उससे पहले यह बताओ कि क्या तुम अपने युवा अवस्था में एक मोची थे कि नहीं थे? तुम जूतों की सिलाई का काम करते थे कि नहीं करते थे? उसने एक लाख लोगों के बीच में, सबके बीच में यह कहा, निश्चय ही मैं अतीत में कभी मोची था, पर मैं एक बात बता दूं, मेरा मोची होना कोई गुनाह नहीं था, पर मैंने अपने पूरे मोची के जीवन में एक भी जूता ऐसा नहीं गांठा जिसमें रत्ती भर भी मैंने चूक रख दी हो। मैंने अगर अपनी जूते को भी साधा था, गांठा था, तो मैंने उसे भी पूरी निष्ठा और सजगता के साथ मैंने जूते की सिलाई की होगी, और अगर मैं देश का संचालन करूंगा तो भी उतनी ही सजगता और निष्ठा के साथ करूंगा। जैसे आप तालियां बजा रहे हैं, वैसे ही वो एक लाख लोगों ने भी तालियां बजाई, और न केवल तालियां बजाई बल्कि उसकी सजगता की बात के कारण वो व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में भी विजयी, विजयी हुआ।